Pinjar Part 8। एक एक करके कई दिन बीत गए, दिन दिन करके महीने और महीना महीना करके कई बरस बीत गए। दूध की भरी हुई काढ़नी को जब Pooro चूल्हे पर करने के लिए रखते समय सूखे कंडे जोड़ती और सारा दिन जलने के लिए कंडों में धीमी धीमी आग सुलग जाती, तब Pooro को लगता कि उसकी छाती की भीतर वाली तह में कोयले की एक चिंगारी पड़ी हुई है, जिससे न जाने कितने दिनों से उसके अंतर्मन में कुछ आग सी सुलग रही है। कभी Pooro सोचती कि आजकल उसका खाया पिया उसकी छाती पर ही धरा रहता है, उसे अपने गले में कुछ अड़ा हुआ सा मालूम होता। दो तीन बार बासी पानी के साथ उसने चुटकी भर भर कर अजवाइन भी फांकी थी। कभी Pooro सोचती मेरे अंदर गर्मी हो गई है। उसने तीन चार दिन कच्ची लस्सी के कटोरे भर भर कर पिए। कभी Pooro सोचती थी कौन जाने माँ का जी कैसा हो, पता नहीं क्यों उसके मन में ऐसे विचार उठते थे। इन्हीं दिनों एक दिन जब रशीद घर आया, उसका चेहरा उतरा हुआ था। रशीद ने घर में कुछ न कहा, Pooro से बातें करता रहा, जावेद से मदरसे की बातें करता रहा, छोटे लड़के के साथ हंसता खेलता रहा। खाना खाते समय Pooro रशीद की ओर देखती रही। उसे लगा जैसे कौर रशीद के गले से नीचे नहीं उतर रहा है। पानी के घूंट के साथ रशीद ने कुछ कौर नीचे उतार लिए। रशीद के मन की हालत Pooro से छिपी न रह सकी। पास पास पड़ी हुई चारपाइयों पर लेटने के बाद Pooro ने रशीद के जी का हाल पूछा। आज मेरे गांव से एक आदमी आया था, हमारे अपने खेतों पर काम करता है, रशीद ने एक पल चुप रहकर कहा। छतवानी से? हाँ। फिर? वो कह रहा था कि हमारी कटी हुई फसल के ढेर लगे हुए थे, मनो अनाज ढेरों का ढेर पड़ा हुआ था। फिर किसी ने रातों रात आग लगा दी। क्यों? सारी फसल में से एक दाना भी नहीं बचा। किसी ने जानबूझकर लगाई? शक तो ऐसा ही है। ऐसा कौन था? वो आदमी कह रहा था कि आग की लपटों से सारा आसमान लाल हो गया था। फिर अब हमारा जो हिस्सा था सो तो था ही, वो बेचारे क्या करेंगे? उन विचारों से Pooro का अभिप्राय रशीद के भाई, उसके चाचा ताऊओं से था, जिनका फसल में साझा था। रशीद चुप हो गया। Pooro भी जैसे सोच में उतर गई। बच्चे तो सो गए थे, पर रशीद और Pooro की आंखों में नींद नहीं थी। पर दूसरे का घर फूंक कर किसी को क्या मिल रहा? Pooro ने कई बार रह रहकर अपने मन में सोचा। रशीद चुप रहा। Pooro देखती रही। रशीद कभी दाईं ओर करवट लेता, कभी बाईं, फिर सीधा लेट जाता। कभी कभी वह अपनी आंखें मीचकर भी लेटा रहा, पर नींद उसके पास न फटकती थी। कई बार उठकर रशीद ने पानी भी पिया। लड़के को अलग चारपाई पर लेटा दे, मुझे आज इसके पास नींद नहीं आती, रशीद ने कहा। जावेद अब्बा के पास सोता था और छोटे लड़के को Pooro अपने पास सुलाती थी। पहले कभी रशीद ने ये बात न कही थी। Pooro को आश्चर्य तो हुआ, पर उसने चुपचाप जावेद को उठाकर अलग चारपाई पर लिटा दिया। फिर भी कितना ही समय बीत गया, रशीद करवटें बदलता रहा, पर नींद उसकी आंखों के पास न आई।
एक उड़ती उड़ती बात सुनी है, पता नहीं सच है या झूठ, रशीद ने लेटे लेटे कहा। क्या? Pooro ने चौंक कर पूछा। रशीद फिर चुप हो गया, जैसे अपने मन में निर्णय कर रहा हो कि बात Pooro को बतानी चाहिए या नहीं। रशीद बड़ी देर तक चुप रहा। Pooro अपनी चारपाई से उठकर रशीद की चारपाई पर जा बैठी। सुना है कि गांव में एक अपरिचित जवान आया था, वह किसी से बहुत मिला जुला नहीं। गांव के लोगों को शक है कि वो शायद वो शायद वो शायद तेरा भाई था। मेरा भाई? Pooro अनायास बोल उठी। कुछ कहा नहीं जा सकता, मुझे तो गांव गए हुए भी कितने ही दिन हो गए हैं। वो जो आदमी आया था वो ये सब बातें बतला रहा था। कहकर रशीद फिर चुप हो गया। Pooro के सर में जैसे चक्कर आने लगे। मेरा भाई? मेरा भाई अब जवान हो गया होगा। मुझे उसकी सूरत देखे दस बारह बरस हो गए हैं। कौन जाने अब देखने में कैसा लगता हो। उसे अचानक देख लूँ तो शायद पहचानूं भी नहीं। मसें भीगने लगी होंगी। नौ दस बरस का तो ये जावेद ही होने को आया। Pooro के मन में अनेक विचार उठने लगे। रशीद ने उसे केवल इतना और बताया कि Pooro के पुराने मकान के संबंध में उसने किसी आदमी से पूछा था कि ये घर किसका है, पर अपने संबंध में अपने मुंह से उसने किसी को कुछ न बताया। लोगों को केवल शक ही है, किसी ने अपने कानों से कुछ नहीं सुना। क्या सचमुच वो गांव आया होगा? उसे मेरा ध्यान आया होगा? उसकी बहन, उसकी अपनी बहन, उसकी सगी माँ जाई। Pooro के मन में उथल पुथल होने लगी, आंखों में आंसू आ गए। फिर वो आग लगने का दुख भूल गई। जले हुए गेहूं की राख में से माँ जाए भाई बहनों का स्नेह उभरने लगा। प्रेम की एक चिंगारी दिल में चमकने लगी। कौन जाने उसने आग लगाई हो, शायद अपने भरे हुए दिल का गुबार निकालने के लिए एक बदला लिया हो। उसकी जवान काया में नया लहू चलता होगा। कौन जाने उसे बहन के दुख का ध्यान व्याकुल करता हो। मैं एक बार उसका चेहरा देख लेती, कौन जाने मेरे भाग्य में क्या लिखा हुआ है। ऐसे ही Pooro सोचती रही। फिर उसके मन में चिंताएं आने लगी। एक घड़ी पहले Pooro का संबंध उसके साथ था, जिसका मनो अन्न जलकर राख हो गया था, और एक घड़ी बाद Pooro का अपनत्व उसके साथ हो गया था, जिसने शायद उस अन्न को जलाकर राख कर दिया था। आग लगाने वाला कहीं वो ही ना हो, कहीं आग किसी और ने लगाई हो और शक शुबे में वो पकड़ा जाए। Pooro की चिंता बढ़ने लगी। कुछ भी हो, वो अपने भाई की कुशल चाहती थी। वो सोचती थी, कौन जाने उसके भाई के दिल में दुख और प्रेम की कोई आग जल रही हो। उसी जलती आग में से उसने एक चिंगारी खेतों को लगा दी हो। शायद उसके भाई को ये पता भी ना होगा कि रशीद छतवानी में नहीं रहता। Pooro निढाल से अपनी चारपाई पर लेट गई। विचार उसके मन में डूबते उतरते रहे।
जब Pooro की आँख लगी, उसके सामने आग ही आग लगी हुई थी। नीचे धरती पर घास के तिनकों से लेकर पीपल की सी ऊंचाई तक सब कुछ जल रहा था। फिर Pooro ने सपने में देखा, एक सुंदर नवयुवक आग की ऊँची उठती हुई लपटों के पास बैठा अपने हाथ ताप रहा है। Pooro चौंक कर जाग उठी, बदन का जोड़ जोड़ दुख रहा था। Pooro को लगा, इतने दिनों से छाती में जो धुकधुकी सी लगी हुई थी, जिसके लिए वो कभी अजवाइन फाँकती थी, कभी कच्ची लस्सी पीती थी, आज उसमें से लपटें निकल निकल कर उसके बदन को जला रही थी। पर Pooro की समझ में नहीं आता था कि इस आग से उसके बदन को सेक लग रहा था या कि उसके भाई के स्नेह की ज्योति जल रही थी। उन्नीस सौ सैंतालीस, नाइनटीन फोर्टी सेवन। जिस तरह खरबूजा फाँक फाँक हो जाता है, उसी तरह शहरों में, गाँव में मनुष्यों से मनुष्य कटते जाते थे। जैसे हवा के साथ उड़ उड़ कर धूल आती है, वैसे ही आसपास के कस्बों से खबरें आती थी। लोग मारे जा रहे हैं, घर के घर जल रहे हैं, पड़ोसी को पड़ोसी मार रहा है, राह चलते को राह चलता। लोगों की जान सुरक्षित नहीं थी, माल सुरक्षित नहीं था। Pooro सब कुछ आँखों से देखती थी, कानों से सुनती थी। उसके अपने गाँव में और आसपास के गाँव में भी लोग लोहा इकट्ठा कर रहे थे, लोहे पर शान धर रहे थे, अपने घरों की छतों पर ईंटें इकट्ठी कर रहे थे, भाले और बर्छियाँ संभाल संभाल कर अपनी कोठरियों में रख रहे थे। यहाँ हमारा अपना राज होगा, यहाँ हमारी अपनी हुकूमत होगी, हर एक यही कहता। यहाँ हम हिंदू का बीज भी नहीं रहने देंगे। लोग चौराहों पर खड़े हो हो कर कहते थे। कभी ऐसे होते भी सुना है? Pooro बार बार सोचती, भला इतनी सृष्टि जाएगी कहाँ? Pooro रह रह कर सोचती। लोगों को एक जुनून आता है, चार दिनों की आंधी है, आएगी और चली जाएगी, Pooro कहती। पर लोग थे कि पागल हो गए थे, बस बुरी बुरी बातें ही करते थे, कहीं से भी भली खबर ना आती थी। फिर Pooro ने सुना, शहरों में गलियाँ लहू से भर गई हैं, बाजार के बाजार मुर्दों से पट गए हैं, सड़ती हुई लाशों से बदबू उठने लगी है। उन्हें कोई जलाता फूंकता नहीं, उन्हें कोई दबाता गाड़ता भी नहीं। लोग कह रहे थे, इतने मुर्दों की सड़ान से सारे देश में बीमारी फैल जाएगी। फिर उस वर्ष की पंद्रह अगस्त बीत गई। गाँव में ढोल बजे, चाँद और तारों वाले हरे रंग के झंडे लगे। रोज मस्जिद में लोग इकट्ठे होते थे। गाँव के हिंदुओं के चेहरे पर जैसे किसी ने हल्दी फेर दी थी। फिर Pooro ने सुना, कुछ शहरों में सीमाएँ बना दी गई थी। इनके एक ओर मुसलमान रह गए थे, दूसरी ओर सारे हिंदू चले गए थे। फिर Pooro ने सुना, उधर दूसरी ओर से मुसलमान मरते कटते चले आ रहे थे। बहुत से वहीं मर गए थे, बहुत से रास्ते में ख़त्म हो गए थे, बहुत से इधर पहुंचकर मर रहे थे। Pooro के कान सुन सुनकर जैसे फट चले हों। सुना मुसलमान हिंदुओं की लड़कियाँ और हिंदू मुसलमानों की लड़कियों को उठाकर ले गए हैं। कईयों ने उन्हें अपने घरों में डाल लिया है, कईयों ने उन्हें जान से मार डाला है और कईयों को वो नंगा करके गलियों और बाजारों में घुमा रहे हैं। गुजरात ज़िले के उन गाँव में जो Pooro के गाँव के आसपास लगे हुए थे, सबसे पीछे उपद्रव हुए।
Pooro के अपने गाँव वाले, उसकी अपनी बिरादरी वाले, Pooro के अपने रशीद को छोड़कर रशीद के सारे संबंधी कुटुंबी भी वहशी बने फिरते थे। Pooro को साहस न होता था और न रशीद के बस की बात थी कि किसी को कुछ समझाए बुझाए। उनके आसपास के गाँव के हिंदू भागने लगे। उनकी गायें अपने खूंटों से बंधी रह गई। उनकी भैंसें भां भां डकराने लगी। उनके भरे भराए घर पीछे छूट गए। उनके खेत मालिकों के मुँह ताकते रहे। वे रातों रात भागते, वे गाँव की सीमा पर मारे जाते। वे बीसियों कोस चलते रहने के बाद मरे हुए मिलते। Pooro के गाँव के सारे हिंदू अपनी एक बड़ी हवेली में चले गए थे। यदि कोई खिड़की या दरवाज़ा खोलकर बाहर आता तो मौत उसे अपनी झपेटे में ले लेती थी। कहते थे कि हवेली में उन्होंने अनाज इकट्ठा किया हुआ था। कोई हिंदू बाहर देखता नहीं था, कोई हिंदू स्त्री बाहर झांकती नहीं थी। Pooro के गाँव में केवल मुसलमान रह गए थे। गाँव में हिंदू पशुओं की भांति हवेली में फंसे हुए थे। एक दिन उसके गाँव वालों ने मिलकर हवेली पर हमला किया। उन्होंने निश्चय किया था कि वो हवेली वालों का नाम मिटा देंगे। उन्होंने बंद घरों के ताले तोड़ डाले, अलग अलग घरों के मालिक बन बैठे। यदि कभी रात बिरात कोई हवेली से नीचे उतरता, अगले दिन गाँव में उसकी लाश पड़ी दिख जाती थी। एक दिन उन्होंने न जाने किस तरह हवेली के दरवाज़ों और खिड़कियों पर तेल डाला और तेल से भीगे हुए दरवाज़ों और खिड़कियों में आग भी लगा दी। जब हिंदू मिलिट्री के ट्रक उनके गाँव में पहुँच गए, हवेली के भीतर से आग की लपटों जितनी ऊँची चीखें भी निकल रही थी। जब मिलिट्री ने आग बुझाई और भीतर से लोग निकाले, उन घबराए हुए लोगों को उन्होंने लॉरियों में बिठा दिया। आधे जले हुए तीन आदमी भी निकाले गए, जिनके शरीर से चर्बी बह रही थी, जिनका मांस जलकर हड्डियों से अलग अलग लटक गया था, कोहनियों और घुटनों पर से जिनका पिंजर बाहर को निकल आया था। लोगों के लारियों में बैठते बैठते उन तीनों ने जान तोड़ दी। उन तीनों की लाशों को वहीं फेंक कर लारियां चल दी। उनके घर वाले चीखते चिल्लाते रह गए, पर मिलिट्री के पास उन्हें जलाने फूकने का समय नहीं था। Pooro को गाँव खाली हो गया था। पराई कौम का कोई आदमी भी बाकी नहीं रहा था। केवल तीन लाशें हवेली के बाहर पड़ी हुई थी, जिनके पिंजर पर बचे हुए मांस को दिन में ही गाँव के कुत्तों और कौवों ने नोच लिया था। Pooro की आँखों में जैसे किसी ने शीशे के कंकड़ डाल दिए हों। एक दिन Pooro ने दस बारह मंचले नवयुवकों को, एक नंगी जवान लड़की को अपने आगे करके दोनों हाथों से ढोल ढमाके बजाते अपने गाँव के पास से गुजरते देखा। ना जाने वो किस गाँव से आए थे और किस गाँव को चले गए। Pooro को लगता इस दुनिया में जीना नहीं हो सकता। इस युग में लड़की का जन्म लेना ही पाप है। उसी दिन संध्या के समय Pooro को गन्ने के खेत में छिपी हुई एक लड़की दिख पड़ी, जिसे रात के घोर अंधकार में वो अपने घर ले आई। उस लड़की ने Pooro को बताया कि पास के गाँव में एक कैंप खुला हुआ था, जहाँ गाँव के हिंदू इकट्ठे हो गए थे और प्रतीक्षा कर रहे थे कि मिलिट्री उन्हें यहाँ से निकाल कर कब दूसरी ओर हिंदुस्तान ले जाएगी। इस ओर की फौज कैंप की रखवाली करती थी, पर रात को कुछ मुसलमान चोरी छिपे आकर कैंप की जवान लड़कियों को उठाकर ले जाते थे और अगले दिन तड़के ही उन्हें वापस छोड़ जाते थे।
उस लड़की ने Pooro को बताया कि पूरी नौ रातें हो गई थी। उसे रोज़ रात को नए नए लोगों के घरों में जाना पड़ता था। पिछली रात वो किसी तरह अपने ले जाने वाले को भुलावा देकर भाग गई थी। दौड़ते दौड़ते वह इस गाँव में आ पहुँची। जब सुबह के समय उजाला होने लगा तब वो सोच ना पाई कि किधर जाए। उसने दिन का सारा समय ईख के खेतों में लुके छिपे पड़े रहकर बिताया। Pooro ये सब सुन सुनकर विक्षिप्त से हो गई थी। उससे और ना सुना जाता था। Pooro ने उस लड़की को अपने घर की पिछली कोठरी में रख लिया। वहाँ Pooro के घर का गेहूँ पड़ा था, भैंस का खली भूसा पड़ा हुआ था। दूसरे दिन दो आदमी दौड़े दौड़े आए। उन्होंने सारे गाँव वालों से पूछा कि किसी ने एक लड़की देखी है? वो गाँव वालों के आंगनों में भी झांक झांक कर देख गए, पर लड़की का कुछ पता न चला। Pooro के मन में कई तरह के प्रश्न उठते, पर वो उनका उत्तर सोच न पाती। पता नहीं चलता था कि अब इस धरती पर जो कि मनुष्य के लहू से लथपथ हो गई थी, पहले की तरह गेहूँ की सुनहरी बालियाँ उत्पन्न होंगी या नहीं। इस धरती पर जिसके खेतों में मुर्दे पड़े सड़ रहे हैं, अब भी पहले की तरह मकई के भुट्टों में से सुगंध निकलेगी या नहीं? क्या ये स्त्रियाँ इन पुरुषों के लिए अब भी संतान पैदा करेंगी, जिन पुरुषों ने इन स्त्रियों की अपनी बहनों के साथ ऐसा अत्याचार किया था? हिंदुस्तान जाता हुआ एक काफिला Pooro के गाँव के पास रुका। पुरुष और स्त्रियाँ झुंड के झुंड पैदल चल रहे थे। बैलगाड़ियों में उन्होंने बच्चों को भर लिया था। कुछ सिपाही काफिले के आगे थे और कुछ पीछे। यात्रियों की आँखें भारी हो गई थी। रास्ते की धूल बदनसीबी की तरह उनके चेहरे सर पर मंडराकर वहीं जम गई थी। Pooro के गाँव पहुँचते पहुँचते काफिले को रात हो आई। उसे वहीं रुकना पड़ा। Pooro का चित्त व्याकुल था। उसे रह रहकर एक ही ख्याल आता कि वो सड़क रत्तोवाल से आती है। इस काफिले में अवश्य उसका Ramchand होगा। एक अंतिम भेंट, बस एक बार, अंतिम बार। उसके बाद वो इस देश में ही नहीं रहेगा। उसके बाद फिर कभी भी वो उसका कुशल न सुन सकेगी। उसके बाद फिर कभी भी उसकी गाँव की हवा इस ओर न आएगी। काफिले वाले अपने बचे कुचे गहने और रुपए देकर रास्ते के गाँव के लोगों से अनाज मोल लेते थे। गाँव के कुछ स्त्री पुरुष जाकर उनसे सौदा कर लेते थे और पहरे वाले सिपाहियों की देखरेख में अपना मकई बाजरा सोने के भाव बेच देते थे। इसी बहाने जाकर Pooro ने काफिले को एक नज़र देखा। Pooro ने काफिले में बैठे हुए Ramchand को देखा। Ramchand ने रत्तोवाल के खेतों में खड़ी हुई आंसुओं से भीगे चेहरे वाली Pooro को पहचाना। रत्तोवाल के खेतों में Pooro का चेहरा उसके डूबते हुए साहस ने बंद कर दिया था। आज पहरे के सिपाहियों ने बंद किया हुआ था। Pooro कुछ कह ना सके। तुम्हें अनाज दाना कुछ चाहिए? उसने Ramchand की ओर देखकर कहा। हाँ। Ramchand की आँखें Pooro के चेहरे पर से हटती न थी। शायद अब भी वो उसे पहचानने की कोशिश कर रहा था। अच्छा, रुपए तैयार रखना, मैं रात को पहुंचा जाऊँगी।
पास खड़े हुए सिपाही की ओर देखकर Pooro ने फिर रामचंद की ओर देखा और फिर लौट आई। Pooro ने रशीद से कहा कि उसे घर में छिपी हुई लड़की को काफिले में पहुंचाना है और वो आटे और मिट्टी के पुरुए में रखे हुए घी को कपड़े में बांधकर और लड़की को साथ लेकर रात के अंधेरे में सोए हुए काफिले की ओर चल दी। दिन दिन भर चलने से लोग थके पड़े हुए थे। हर समय भय चमगादड़ों की तरह उनके सर पर मंडरा रहा था, पर फिर भी वो घोड़े बेच कर सोए हुए थे। मैं रात को पहुंचा जाऊंगी। रामचंद के कानों में Pooro की आवाज़ शाम से ही गूंज रही थी। वह रात की निस्तब्धता में किसी के पैरों की आहट ले रहा था। सिपाही चल फिर कर पहरा दे रहे थे। Pooro आहिस्ते से काफिले में जा पहुंची। सिर से गठरी उतार कर उसने रामचंद के आगे रख दी और लड़की से बैठ जाने को कहा। तू Pooro है ना? आज भी रामचंद ने वही रत्तोवाल के खेतों वाला प्रश्न किया। अब भी पूछना बाकी है? Pooro ने उलाहने से कहा। अपने जीवन में रामचंद को उसका ये पहला और अंतिम उलाहना था। रामचंद ने सिर झुका लिया। मेरे माता पिता की कोई खबर? Pooro ने गहरा श्वास लेकर पूछा। वो तो जब के ब्याह करके गए हैं, लौटे ही नहीं। पर रामचंद कहते कहते रुक गया। ब्याह? किसका ब्याह? Pooro ने पूछा। तेरे खो जाने के बाद उन्होंने एक रात चुपचाप तेरी छोटी बहन के फेरे मुझसे कर दिए और तेरे भाई के साथ मेरी बहन के फेरे हो गए। तब से वो गांव नहीं लौटे हैं। आजकल सियाम ही हैं। पर रामचंद कहता कहता रुक गया। मेरी बहन? फिर तो वो भी काफिले में होगी ना? Pooro के लिए रामचंद के साथ उसके बहन की ब्याह की बात बिल्कुल नहीं थी। नहीं, पिछले दिनों तेरा भाई आया था। वो अपनी औरत को मायके छोड़ गया था और बहन को साथ ले गया था। जो वो यहाँ होती तो वो भी। रामचंद की आंखों में आंसू छलछलाए। वो भी? क्या हुआ? किसे? Pooro की समझ में न आया था। पता ही नहीं लगा किस समय मेरी बहन को उठा कर ले गए। जब हम घर से निकले वो साथ थी। मैं बुढ़िया माँ को पीठ पर उठाए काफिले में आया हूँ। तब तक वो मेरे पीछे पीछे चली आ रही थी, पर अब काफिले में नहीं है। रामचंद ने आवाज़ को रोक रोक कर कहा। उसको रुलाई आ रही थी, पर उसने अपनी पगड़ी का किनारा अपने मुंह में डाल लिया। मेरी माँ ने पीट पीट कर अपने को नीला कर लिया है, रामचंद ने कहा। Pooro की अंतड़ियों में ऐंठन सी पड़ने लगी। कोशिश करना कुछ पता लग जाए, ना जाने जीती है या मर गई, रामचंद ने फिर से कहा। अंतड़ियों में उठती हुई पीड़ा से Pooro कुछ न बोल सकी। उसका नाम लाजो है ना? Pooro को याद आया। अपनी सगाई के समय उसने अपने भाई की मंगेतर का नाम सुना था। हाँ, उसके बाह पर भी उसका नाम गुदा हुआ है, रामचंद ने बताया। सिपाही घूम घूम कर पहरा दे रहे थे। सोए हुए लोगों के बीच में बैठे हुए रामचंद और Pooro धीरे धीरे बातें कर रहे थे। इस बेचारी को मैं तुम्हें सौंपने आई हूँ, इसे अपने काफिले में ले जाओ। हिंदुस्तान जाकर पता कर लेना जो इसके माँ बाप मिल गए तो। Pooro ने लड़की की बाह रामचंद के हाथ में पकड़ा दी।
मेरा भाई यहाँ आया था, चाहती थी उसे एक बार देख लेती, पूरो ने कहा। पिछले दिनों जब तुम्हारे छत्तों आने वाले खेतों में आग लगी थी, याद है? रामचंद कह रहा था। आग? हाँ लगी थी। क्या ये सच है कि मेरे भाई ने आग लगाई थी? पूरो को याद आया जब रशीद ने एक अफवाह सुनाई थी। हाँ, उसी ने आग लगाई थी। तेरा तो उसे पता नहीं मालूम था कि तू कहाँ रहती है। गुस्से में आकर उसने रशीद के खेत जला डाले। पूरो को रोमांच हो आया। उसका भाई अब जवान हो गया था। उसके दिल में बदले की ज्वाला धधक रही थी। उसके दिल में बहन की याद थी। साथ ही उसे उस दुर्घटना की याद आई। उसके भाई की पत्नी गुम हो गई थी। किसी ने ज़बरदस्ती उसे उठा लिया था। ना जाने वो किस हाल में थी। वो उसके रामचंद की बहन। मुझे यहाँ सकड़ाली के पते से चिट्ठी लिखना, अपना पता भी लिखना। जो लाजो का कुछ पता लगा तो मैं लिख भेजूँगी, पूरो ने कहा। रात का अंधेरा हल्का होता जा रहा था। सिपाही काफिले वालों को जगा रहे थे। काफिले को आगे बढ़ना था। पूरो उठ खड़ी हुई। रामचंद को हाथ जोड़े कुछ बोल ना सकी। पूरो ने काफिले से बाहर पाँव धरा ही था कि एक सिपाही ने उस पर लाठी तान दी। तू कौन है? कहाँ चली? मैं अनाज बेचने आई थी। कितने का बेचा है? पैसे दिखा, सिपाही ने पूछा। पूरो ने चादर में हाथ डालकर अपने चांदी की बांक उतार ली और सिपाही को दिखाकर तेज तेज कदमों से गाँव को लौट गई। सिपाही ने शायद ये न सोचा कि हिंदू चांदी के आभूषण प्रायः कम ही पहनते हैं। इस औरत को अनाज के बदले चांदी की बांक कहाँ से मिल गई?